हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल Chatkarachatpat पर। आज हम बनाने वाले हैं ईद के मुबारक मौके पर sheer khurma with rabri की रेसिपी। बहुत ही यूनिक लगती है ये रेसिपी। एक बार अगर आप मेहमानों को ये खिलाएंगे तो वो अगले ईद में भी आपके घर आकर के वही sheer khurma with rabri वाली रेसिपी मांगने वाले हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि ये बहुत ही कम समय में बनके तैयार हो जाती है, यानी कि ईद की स्पेशल रेसिपी जो है वो हम बहुत ही कम समय में बना के रेडी कर सकते हैं। तो अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो आइए बनाना शुरू करते हैं sheer khurma with rabri. सबसे पहले हमें सेवइयाँ बनानी है, तो इसके लिए मैंने यहाँ डाला है एक चम्मच घी और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा कट किया हुआ बादाम, काजू और पिस्ता डालेंगे और थोड़ा सा छुहारा भी डालेंगे। आप अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं और किशमिश जो है बाद में डालेंगे और यहाँ इसे हम भून लेंगे। अब इसे हल्का सा भुनने के बाद हम यहाँ पर लेंगे पतली वाली सेवई और लगभग 100 ग्राम सेवई हम इसमें डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे पैकेट में ही इस तरीके से तोड़ दिया है, क्योंकि इस तरीके से तोड़ देने से ये बहुत ही आसानी से छोटे-छोटे टुकड़ों में बढ़ जाती है। और अब यहाँ 100 ग्राम सेवई को हमें फिर से हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक भुनना है। बिल्कुल कम आंच पर भुनना है ताकि सेवइयाँ जो है हमारी चारों तरफ से अच्छे से सिक जाएं। अब सेवई जब भुन जाए तब यहाँ डालना है हाफ लीटर दूध और हाफ लीटर दूध डालने के बाद हम इसे अच्छे तरीके से मिलाएंगे। अब यहाँ गैस की फ्लेम को हम मीडियम हाई पर कर लेंगे और अब डालेंगे यहाँ पर किशमिश, थोड़ा सा इलायची पाउडर और डालेंगे यहाँ पर थोड़ा सा सैफरॉन और फूड कलर दोनों डाला है मैंने। आप चाहें तो सिर्फ सैफरॉन भी डालें। फूड कलर मैंने इसलिए डाला है क्योंकि मैं इसमें रबड़ी भी ऐड करने वाली हूँ, तो थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा तो वो देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। अब हम सेवई में एक उबाल आने देंगे और उबाल आने के बाद इसमें हम डालेंगे चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो ज़्यादा डालें और कम मीठा पसंद है तो कम मीठा डालें। मैंने यहाँ वन फोर्थ कप चीनी डाली है। तो यहाँ पर हमारी सेवई बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। ये देखिए, अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे साइड में। तो इसे सबसे पहले हम ढक करके छोड़ देते हैं। अब हम बनाएंगे रबड़ी। रबड़ी बनाने के लिए हमें सबसे पहले एक कढ़ाई लेनी है, उसे गैस पे रखना है और उसमें डालना है हाफ लीटर दूध। और दूध को क्या करना है, हमें गाढ़ा करना है। तो इसे मीडियम लो फ्लेम पर हम दूध को गाढ़ा करेंगे इस तरीके से चलाते हुए। और जब दूध थोड़ा सा कम हो जाए तब इसमें डालेंगे वन टेबलस्पून चीनी। चीनी आप थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ वन टेबलस्पून ही डाला है। और अब डाला है इसमें इलायची पाउडर और थोड़ा सा केसर। और इन सभी को मिलाते हुए इसे हमें थोड़ा सा और गाढ़ा करना है।
अब इसके टेस्ट को और भी बढ़ाने के लिए हम यहाँ पर डाल रहे हैं हाफ टी स्पून गुलाब जल। गुलाब जल डालने से इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा लगता है। आप चाहें तो शीर खुरमा में भी गुलाब जल डाल सकते हैं, लेकिन मैंने सिर्फ इसमें ही डाला है। और इसे इस तरीके से हमें चलाते हुए इसने कंसिस्टेंसी में गाढ़ा कर लेना है। ये जब हम गैस का आंच बंद करेंगे और ये जब ठंडा हो जाएगा तो ये और भी गाढ़ा हो जाता है। तो इतने पर ही आप गैस के फ्लेम को बंद कर दें। और यहाँ हमारी रबड़ी भी बनकर के बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब यहाँ रबड़ी को भी एक बाउल में कर लेंगे हम और बादाम, पिस्ता और काजू के कतरन से उसे डेकोरेट करेंगे। और ये रहा हमारा सेवई यानी कि शीर खुरमा और ये रहा हमारा रबड़ी। इसे हम साइड कर लेंगे। और यहाँ पर आप छोटे छोटे कांच के कटोरे या फिर छोटे छोटे कांच के ग्लास में इसे सर्व करें। बहुत ही टेस्टी देखने में भी लगता है और खाने में तो इतना लाजवाब लगता है कि मैं आपको क्या ही बताऊं। आप खुद से ट्राई करके इसे खा करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि ये आपको लाजवाब लगा या नहीं। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे पहले लेयर में डाला है सेवई, दूसरे लेयर में हम डालेंगे रबड़ी। और रबड़ी डालने के बाद इसे आप चाहें तो थोड़ा सा टैप टैप भी कर लें जिससे ये अच्छी तरीके से सेट हो जाए। और फिर से हम डालेंगे तीसरे लेयर में सेवई। सेवई और रबड़ी का लेयर जो है वो अपने हिसाब से आप मोटा और पतला कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने डाला है सेवई और सेवई के बाद अब फिर से हम लास्ट में डालेंगे रबड़ी। रबड़ी डालने के बाद अब हम इसे ऊपर से मनचाहे तरीके से डेकोरेट करेंगे। तो आप चाहें तो कोई से भी ड्राई फ्रूट से डेकोरेट कर सकते हैं। मैंने यहाँ ख़ास तौर से पिस्ता डाला है और डाला है काजू और बादाम। पिस्ता डालने से ये ऊपर से वाइट के ऊपर ग्रीन बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन लगता है। और अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और इसे अधिक से अधिक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सभी को ChatkarachatPat की तरफ से eid mubarak. तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Take care, bye bye.